आज मैं आपको सिखाऊंगे ट्रेडिशनल स्टाइल चिकन ग्रेवी बनाना वो भी चुल हेपी तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम एक बरतन में दो से तीन बड़े चमच तेल गर्म कर लेंगे तेल के गर्म हो जाने के बाद हम इसमें दो हरी मिर्च और तीन चार कटी हुई प्यास डाल कर मिला लेंगे अच्छे से अब हम चिकन में नमक और हल्दी डाल के अच्छे से मैरिनेट करने के लिए रख देंगे पहले हम अच्छे से मिला लेंगे और बाद में थोड़ी देद के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे अब प्यास के गुल्डन ब्राउन होने पर हम इन में मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल के अच्छे से मिला लेंगे सब कुछ गाओं के खेत में मुझे जो भी मिला वो सब डाल कर मैंने नए तरीके से चिकन बनाने की कोशिस की है अब मैंने इसमें अद्रक और हरा लेसुन या फिर स्प्रिंग गार्लिक जो भी आप बोलो उसका दरदरा पेश्ट बना कर डाला है और फिर मैंने यहाँ पे लेसुन और लाल मिर्च पाउडर को पीस के मसाला बनाया है वो भी मैं डाल दूँगी आप कम ज्यादा अपनी पसंद से डाल सकते हो अब हम अब हम इसमें धनिया जीरा पाउडर और चिकन मसाला जो रेडिमेंट पैकेट में आता है वो डाल कर अच्छे से मिला लेंगी आप चिकन मसाला ना डालो तो आप उसमें गरम मसाला भी डाल सकते हो और सब वापस अच्छे से मिला लेंगे और पांच मिनिट तक ऐसे ही पकने देंगी यहाँ पे मैंने सूखी लेसुन की कलिया पूरी की पूरी दो से तिन डाल दी थी उपर से अब चिकन को ढख कर उसमें पांच मिनिट तक पका लेंगी इसके बाद यहाँ पे मैंने दस से पंदरा चेरी टोमेटोस डाले है और हम इसे बंद करके पंदरा से बिस मिनिट तक पकने देंगी बिस मिनिट के बाद तयार है हमारी चिकन ग्रेवी तो चलिए लाश्ट में हम धनिया डाल कर गार्निस कर लेंगे और आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना मत बूलना